दोस्तों यह हमारी प्लेटा और उनके छोले बड़े ही स्वादिष्ट यह इनकी दही डल गई यह हरी चट्मी यह इनका मूली का अचार तो हम है गाइस करावन लगर में और यह हम है इनके श्री रादे रादे छोले कुल्चे यह बहुत ही टेस्टी छोले कुल्चे बनाते और उनके बनाने का तरीका बिलकुल ही अलग है कि अंकल जी कितनी पुरानी दुगान होगी से चार-पैंच महीन1 प hatred लेकिन यहां पर खा रहोंगा तो अच्छे बनाते काँ चूले कंगे चल्चे इसके बाद इस संब्ध कर दा ना अजमायन और जीरा, जीरा डालतें आप इनकभी देखा नहीं बाकी बाकी मख्ञा लगा देखा ने अंगल जाग मख्ञ व्हान कॉन सा उजकरते हैं अमुल डिलीशियस एंद दो देखिए नीट्रलाइट तो कि शस्ति ब्रैंड यूज करते हैं अच्छा मखन यूज करते है कास्तोरी मेथी का मैंने काफी जाग खाएं यह सब मेरे को कास्तोरी मेथी वगारा मिलती नहीं है देखने में बड़ टेस्टी लग रहे हैं इन्होंने अलू भी लगाया अपने कुल्चे में इसके बाद पनीर लगाते हैं यह देखिये पनीर कि अब दो पर रखोल्ट करके दोबारा इसको पनीर लगें मखण लगे इस पर तो मखण से बहुत बरपूर इसको भर दिया गया एक दम एक बार और कस्तूरी में थी करावन नगर चोक पड़ता है यह लंबर्दार मार्केट नंबर्दार मार्केट नंबर्दार मार्केट करावन नगर चोक नंबर्दार मार्केट श्री रादे रादे छोले कुल्चे आप एक बार जरूर आके यहां पर ट्राइ कीजिए बहुत ही अच्छा है अंकल जी कितना रूबे प्लेट होता है कि इस मैं आपके दो कुल्चे रहते हैं और छोले तस रूबे कर रायता है बूंदी कर रायता है कुल चे हमारे तयार हो चुके हैं तो मैं आपको प्लेट दिखाएता हूं यह किस तरीके से लगाते हैं दोस्तों यह हमारी प्लेट है और उनके छोले बड़े ही स्वाधिस्ट यह इनकी दही डल गई यह हरी चट्मी यह इनका मूली का अचार अब भ्या आपकी टायमिंग क्या होगी नो से चार सुभा नो बजे सचार वजे था जाएं और यह प्यास सिरके वाली भी होती है आपके से वाली होगे कि कि अ तो यह जी आ गए गरमा गरम एकदम गुल्चे देखने में बड़े ही स्वादिस्ट लग रहे हैं तो हम आपको खा के इसका टेस्ट बताते हैं तो इस बड़ा ही स्वाद है मज़ा ही आगया खा के आप एक बार जरू ट्राई किजेगे हां पर आके करावन लगा चौप के पास है श्री डाज़ डाज़ छोले गुल्चे महां तीस रूपे में आज़े हमने चोले देखने हैं बड़े स्वादिस्ट लग रहे हैं कि टेस्ट सच में बहुत अच्छा है लाजवाब एक तम आप जरूर राए हां पर हाई जीनिका बहुत और बैठने के लिए चेवल भी आपको मिल जाएंगी ओके गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा अगर आपको अच्छा लगे तो